हिंदू धर्म में 108 अंग शुब माना जाता है तो द्राक्ष की माला में मनकों की कुल संख्या भी 108 होती है साथ ही किसी मंत्र का जाप कुल 108 बार करने के लिए कहा जाता है हिंदू में कहा जाता है कि जब तक इश्वर का नाम कुल 108 बार ना लिया जाए तब तक उसका सुब फल प्राप नहीं होता मालूम हो कि हिंदू धर्म के अलावा कुछ अन्य धर्मों में भी 108 को काफी शुब माना जाता है जैसे कि बौत धर्म में भी पूजा की मालाओं में मनको की संख्या 108 होती है इसके अलावा जैन धर्म के धर्म गुरू या अन्याई अपनी कलाई पर जो जाप माला बानते हैं उनकी कुल संख्या भी 108 ही होती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों है 108 को भगवान शिव का अंक माना गया है क्योंकि मुख्या सिवांगो की संख्या 108 होती है इसीलिए लिए लिंगायत संप्रदायक में रुद्राक्ष की माला में कुल 108 मनके होते हैं इस माला के जाप से शिव के प्रशन होने की माननता है वहीं गौडिय वैशनव धर्म में मानता है कि विरिंदावन में गोपियों की कुल संख्या 108 थी कहते हैं कि 108 मनकों से गोपियों का नाम जपने से शूपफल की प्राप्ती होती है साथ ही स्री वैशनव धर्म में भगवान विश्नु के कुल 108 दिव्य छेतर बताए गए हैं इसे दिव्य देशम कहकर पुकारा जाता है बौट धर्म में कहा गया है कि व्यक्ति के मन में कुल 108 तरह की भावनाएं उत्पन होती हैं ये संख्या सूंगने, सुनने, कहने, खाने, प्यार, नफरत, दर्ड और खुशी आदी को मिला कर बनाई गई हैं कहा जाता है कि इन 108 भावनाओं से ही व्यक्ति का जीवन संचालित होता है इसके अलावा बहुत धंके कई प्रसिद्य मंदिरों में सीडियों की संख्या भी 108 है 108 सीडिया चड़कर मंदिर में प्रवेश करना लाबकरी माना गया है जो 37 के अनुसा कुल 12 राशिया होती हैं, इन में 9 ग्रह विचरन करते हैं यदि इन दोनों संख्याओं को कुणा किया जाए, तो 108 अंक प्राप्त होता है इस प्रकार से 108 अंक की महत्ता को व्यापक तौर से समझा जा सकता है